स्कूलों की इमारत जर्जर, टूटे पड़े डेस्क, नहीं है किताबें। उत्तर पूर्वी दिल्ली के स्कूलों की हालत बदहाल। दिल्ली हाई कोर्ट ने लगाई शिक्षा विभाग को लताड़। दिल्ली सरकार भले ही दम भरती हो कि केजरीवाल सरकार के राज में शिक्षा का स्तर ऊँचा उठा है, लेकिन हकीकत कुछ और ही है। दरअसल दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश पर उत्तर पूर्वी दिल्ली के निगम और राज्य सरकारों के स्कूलों का इंस्पेक्शन किया गया। स्कूलों के इंस्पेक्शन रिपोर्ट को सोमवार को दिल्ली हाईकोर्ट में पेश किया गया। रिपोर्ट में निगम के 6 लाख और दिल्ली सरकार के 10 लाख छात्र बदहाल हालत में पढ़ने को मजबूर होने का ब्यौरा देखकर हाईकोर्ट भी हैरान हो गया। बदहाल पड़े स्कूलों की रिपोर्ट के मुताबिक स्कूलों की बिल्डिंग जर्जर हो चुकी है। क्लासरूम में डेस्क टूटे पड़े हैं, बच्चों के पास किताबें नहीं हैं, कक्षाओं में क्षमता से ज़्यादा बच्चे बैठते हैं। क्लासरूम एक है लेकिन सेक्शन दो के स्टूडेंट पढ़ रहे हैं। हैरत की बात तो ये है कि दो टीचर एक साथ पढ़ा रहे हैं। एक तरफ इतिहास तो दूसरी तरफ भूगोल पढ़ाया जा रहा है। दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट इलाके के सरकारी स्कूलों की दुर्दशा को लेकर हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग के सेक्रेटरी को फटकार लगाई। हाईकोर्ट ने इस संबंध में एजुकेशन सेक्रेटरी से पूछा कि आपको पता है कि आज तिहाड़ जेल की हालत क्या है? क्षमता से ज़्यादा कैदी उसमें बंद हैं। क्षमता दस हज़ार की है और वर्तमान में वहाँ तेईस हज़ार से ज़्यादा कैदी हैं। क्या आप इन दोनों स्थिति के बीच संबंध को समझते हैं? कोर्ट ने सेक्रेटरी को कहा कि आप बच्चों को शिक्षा ना देकर उनका भविष्य खराब कर रहे हैं। कोर्ट के सामने अधिकारियों ने रिपोर्ट पर सहमति जताई। बेंच ने इस पर कहा कि जो भी अधिकारी इस स्थिति के लिए जिम्मेदार हैं, उनके खिलाफ तुरंत कार्रवाई की जाए। बेंच ने इस पर चिंता जाहिर करते हुए कहा कि रिपोर्ट साफ तौर पर बता रही है कि शिक्षा निदेशालय के वरिष्ठ अधिकारी स्कूलों की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं। इस मामले में 23 अप्रैल को अगली सुनवाई होगी। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश मनमोहन की अगुवाई वाली पीठ ने कहा कि जिन्होंने इन स्कूलों का दौरा किया, उन्हें टूटे हुए डेस्क, कक्षा की कमी और किताबों की कमी जैसे कई मुद्दे मिले। पीठ ने टिप्पणी की कि अधिकारियों को सिर्फ अखबारों में प्रकाशन नहीं करना है, बल्कि कमियों को दूर करने के लिए जमीनी स्तर पर काम करना है। कोर्ट ने कहा कि किसी भी वरिष्ठ पदाधिकारी के बच्चे इन स्कूलों में नहीं पढ़ रहे हैं, यही समस्या है। हमारी अगली पीढ़ी का क्या होने वाला है? ये मुद्दा इसलिए उजागर हुआ क्योंकि ये हाई कोर्ट में आया।
बेंच ने शिक्षा सचिव को कहा कि आपको वहां जाना चाहिए और वरिष्ठ लोग निगरानी नहीं कर रहे हैं, जिससे स्कूलों की ऐसी हालत हुई है। बेंच ने शिक्षा सचिव को इस बाबत विस्तृत हलफनामा दाखिल करने को कहा है। शिक्षा विभाग ने सचिव से कहा है कि जल्द इन कमियों को पूरा किया जाए। आपको बता दें कि हाईकोर्ट ने 20 मार्च 2024 को शिक्षा विभाग के सचिव और याचिकाकर्ता वरिष्ठ वकील अशोक अग्रवाल को उत्तर पूर्वी दिल्ली के सरकारी स्कूलों का निरीक्षण कर रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया था, जिसके बाद ये रिपोर्ट सामने आई और हाई कोर्ट सख्त हो गया। अब देखते हैं कि हाई कोर्ट के आदेश के बाद शिक्षा विभाग कितनी जल्दी स्कूलों की हालत को ठीक करता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही।